Super coaching IAS by Testbook में कैसे हैं आप सभी? खुश रहिए। Abhishek good morning, Mishti good morning, Kajal, कैसे हैं आप सभी? तो सैटरडे संडे दो दिन क्लास नहीं रही, कैसा रहा आप लोगों का वीकेंड? आई उम्मीद करता हूँ पढ़ाई लिखाई में कोई कोताही नहीं बरती गई होगी। जहाँ तक मेरी बात है, मुझे हो गई है सर्दी ज़ुकाम, मेरे घर में सभी को हो चुका है ज़ुकाम। तो <clears throat> आवाज़ में पिछले हफ्ते सप्ताह वाली बुलंदी उतनी अच्छी आपको देखने आज नहीं मिलेगी। उम्मीद करता हूँ कल तक वापस ठीक हो जाएगा सब कुछ, तो <laughs> कोई समस्या नहीं रहेगी। बाकी कैसे? Good morning Rakesh, good morning, good morning Anoop, अच्छे हैं मिष्टी, बढ़िया है बढ़िया है। तो देखिए भैया, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन तो अब खत्म होने जा रहा है, कल आखिरी क्लास होगी PYQs पर। उसके बाद यूपीएससी स्टैंडर्ड के क्वेश्चन स्टार्ट होंगे मार्च से, जिसमें मुझे Environment टॉपिक सौंपा गया है। तो मैं Environment टॉपिक यूपीएससी स्टैंडर्ड के ही सवाल जैसा पहले भी आपसे पूछा करता था वो पूछा करूँगा। वीकेंड में तो सबसे ज़्यादा पढ़ाई होती है, बिल्कुल सही बात है, वीकेंड में ही सबसे ज़्यादा पढ़ाई होनी भी चाहिए। सर घर में भी सबको सर्दी हो रखी है। हाँ यही है यही है। दवाई लेने गया था मैं बच्चे के लिए, तो डॉक्टर वहाँ पे जो फार्मासिस्ट है उसने भी यही कहा कि सबको यही चल रहा है, पूरे घर में, हर घर में सर्दी फैली हुई है, तो ज़ुकाम चल रहा है, क्या करें। <clears throat> चलिए तो क्लास स्टार्ट करते हैं इसके साथ, इस हफ्ते की भी शुरुआत और क्लास की भी शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों जो मुझसे पहली बार जुड़ रहे हैं उनके लिए मेरा नाम किंजल चौधरी है। आप मुझसे मेरे टेलीग्राम चैनल पर ज़रूर जुड़ें। इसके सिवा आपको बता देता हूँ, शुभ आरंभ सेल हम रन कर रहे हैं 26 से 28 फरवरी के बीच में, जिसके अंतर्गत आपको एक साल नहीं, एक साल 6 महीने की सब्सक्रिप्शन मिल रही है, 18 महीने की सब्सक्रिप्शन मिल रही है केवल 23,999 रुपये में। इसमें आपको GS course, optional course, subject के कोर्स, सीसैट के कोर्स, सुपर टीचर्स के द्वारा बनाए गए कोर्स सभी कुछ मिलते हैं। आपको जो याद रखना है वो है कूपन कोड, वो क्या है? KINJAL। तो जो प्री अप्लाइड कूपन कोड है उसको हटाएं और ये कूपन कोड डालें तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलता है। 23,999 रुपये में आपको 12 + 6 महीने 18 महीने की सब्सक्रिप्शन मिलेगी। इसके सिवा 3:30 बजे भी क्लास होती है हमारी ऐप पर, तो वहाँ पर भी ज़रूर जुड़ें, फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, वो भी फ्री सेशन होता है। बाकी हमारी डेली लाइव क्लासेस हो रही हैं, इसका भी हिस्सा आप ज़रूर बने। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। सर इस समय वायरल चल रहा है, हाँ एग्जैक्टली वही बात है वही बात है। देखिए हम लोग को तो क्या है, सर्दी ज़ुकाम हल्का बुखार चलता है, दिक्कत हो जाती है जब बच्चों को हो जाता है, तो हम भी न्यू पेरेंट्स हैं तो हम भी यूज टू नहीं है रात भर जगना, पट्टी लगाना, तो वो सब थोड़ी एडजस्टमेंट रहती है, थोड़ा वो सब इश्यूज रहता है। अदरवाइज़ क्या होते हैं, अब तक घर में बच्चे के दादा दादी यानी मेरे माता पिता भी घर पे थे, तो काफ़ी बढ़िया सपोर्ट हो जाता था। क्या पट्टी करनी है, क्या करना है, वो लोग भी सपोर्ट करते थे। लेकिन अभी वो लोग थोड़ा तीर्थाटन में निकले हुए हैं 1-1.5 महीने के लिए, तो अभी हम दोनों ही संभाल रहे हैं बच्चे को। तो रात भर जगना, पट्टी लगाना, थोड़ा वो समस्या हो जाती है। चलिए चलिए चलिए, बाकी हम लोग को तो चलता है, 100 101 बुखार में कुछ होता नहीं है, पैरासीटामोल खाओ, काम करो, क्या ही फर्क पड़ता है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल आपके समक्ष आने जा रहा है। पहला सवाल आपके समक्ष आने जा रहा है कुछ इस प्रकार। चलिए तो यूपीएससी प्री 2019 का क्वेश्चन है। रिसेंटली ग्रोइंग अवेयरनेस है देश में अबाउट the Himalayan nettle, क्योंकि ये सस्टेनेबल सोर्स ऑफ डैश है। जरा बताइए क्या है ये हिमालयन नेटल, किसका सस्टेनेबल सोर्स है? गुड मॉर्निंग ममता। बिल्कुल काजल। बायोडीजल बी, जवाब आने शुरू हो गए। किशोर कुमार अपनी सुरीली आवाज में D, textile fibre. Mishti D, textile fibre. Komal भी कहेंगे डी। अच्छा बताइए, ये बी फॉर भेड़ चाल या डी फॉर भेड़ चाल तो नहीं हो रहा? <laughs> हर्षित कहेंगे बी, बाकी क्या कहेंगे? स्किप करेंगे। आज श्रीनिधि कहाँ रह गए? अच्छा मैंने नोटिफिकेशन नहीं दिया है चैनल पे, तभी इतने कम लोग आए हैं। अरे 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 अरे, जल्दी से चैनल पे नोटिफिकेशन दे दें, गलत भी हो सकता है सर। अच्छा चलिए आप लोग जवाब दीजिए जरा, चैनल में पोस्ट तो कर दूं कि भाई क्लास स्टार्ट हो गई है, बाद में गरियाएंगे आके सर बताते नहीं हो। तब तक बाकी लोग लाइक कर दें भाई। जरा जोमेटो का ऐड तो ऐसे आता है जैसे भूख लगा देता है एकदम। चलिए तो क्लास की नोटिफिकेशन अब आप लोगों तक पहुंचा दी गई है। चलिए क्या है? नमस्ते बस्ती जी, नमस्ते। चलिए तो पहला जवाब देखते हैं ना। पहला जवाब है, देखिए हिमालयन नेटल टेक्सटाइल फाइबर का बहुत अच्छा सोर्स है। कुछ इस प्रकार का पौधा है, आप देख सकते हैं हिमालयन नेटल। इससे कुछ इस प्रकार से फाइबर्स बनते हैं जिससे कपड़े बनाए जाए जा सकते हैं। तो ये क्या कीजिएगा, याद रखिएगा। तस्वीर दिखा दी है मैंने, तो अब इसको हमेशा के लिए याद रख लीजिएगा। तो फाइबर यील्डिंग प्लांट है, हिमालयन रीजन में ग्रो किया जाता है। वहाँ के जो नेटिव पॉपुलेशन है उनके लिए बहुत अच्छा लाइवलीहुड ऑप्शन बनता जा रहा है। तो ये जो फोटो आपको मैं दिखा रहा हूँ ना, यहाँ पे औरतें हिमालयन नेटल फाइबर बना रही हैं, ये एक बुटीक से ही मैंने फ़ोटो उठाया है। कोई बुटीक ने अपना ऐड किया था, हमारा सस्टेनेबल कपड़ा है हिमालयन नेटल फाइबर का, तो उन्हीं का ये फ़ोटो है। सर जोमेटो एंड स्विगी के मेल तो आते जैसे कि घर वाले खाने। <laughs> हाँ हाँ, वैसे ही वो नोटिफिकेशन आता है ना उनका, टुडेज ब्रेकफास्ट छोले भटूरे, मतलब एकदम ऐसे ही देखा कि <laughs> घर वाले बुला रहे हैं, पैसे वैसे नहीं लेने उसे। Today's breakfast chole bhature, feeling hungry, masala vada pav और वो सब डोसा वोसा दिखाएंगे, फिर वो मसाला डोसा दिखाएंगे। चलिए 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 चलिए, कोई बात नहीं पवन, कोई बात नहीं, एक ही सवाल हुआ है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। मरीन नेशनल पार्क भारत में कहाँ लोकेटेड है? बड़ा सिंपल सवाल है, यूपीपीएससी का 2013 का सवाल है। ए ए ए ए ए, किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। कच्छ में, कच्छ में, कच्छ में। अच्छा चलो, कच्छ तो सब जानते हैं, वैसे भी यूपीपीसीएस का था तो वहां पे जो कैंडिडेट्स हैं उनको उत्तर प्रदेश का भूगोल अच्छे से मालूम होता है क्योंकि सवाल ज़्यादा बनते हैं। तो ये गुजरात का पूछा। चलो मैं आपसे पूछता हूँ, डिस्ट्रिक्ट कौन सा है? जामनगर में आएगा, भुज में आएगा, कहाँ पे आएगा? डिस्ट्रिक्ट क्या है?
सलोनी कुमार 130 होने। <laughs> कोई बात नहीं अजय, कोई बात नहीं, इतना क्या टेंशन है। तो चलिए मैं बता देता हूं आपको, marine national park gulf of Kutch में लोकेटेड है। वैसे जामनगर डिस्ट्रिक्ट है गुजरात का, जामनगर डिस्ट्रिक्ट है। तो आपको बता देता हूं, अगर आप गुजरात देखें ना तो इस प्रकार से अगर आप देखें तो ये जो इलाका है गुजरात का, इसको हम कहते हैं जियोग्राफिकल फिजियोग्राफिक डिवीजन के अनुसार this is Kathiawar peninsula. ये काठियावाड़ पेनिनसुला है। और ये जो है ना, this is Kutch, this is Kutch. Kathiawar peninsula में मौजूद है जामनगर, जामनगर। तो जामनगर वैसे काठियावाड़ पेनिनसुला में है, लेकिन कच्छ मरीन नेशनल पार्क अगर आप देखें तो गल्फ ऑफ कच्छ में है। तो इसीलिए जो डिस्ट्रिक्ट है वो क्या है, जामनगर है। डिस्ट्रिक्ट जामनगर है, भले नीचे का इलाके में है, काठियावाड़ में है, तो कंफ्यूज मत होइएगा। भुज कच्छ में आता है ना, भुज यहाँ पे है, तो जामनगर डिस्ट्रिक्ट में आता है, जो कि टेक्निकली किसमें है, काठियावाड़ पेनिनसुला में है, गल्फ ऑफ कच्छ के नीचे वाले हिस्से में है। चलिए अगला सवाल देखते हैं, क्योंकि एक सवाल बन सकता है घुमा फिरा के, अगर ये नॉलेज नहीं रहेगा तो एग्जाम में एक क्वेश्चन सेटर चाहे तो बढ़िया सवाल इस पर बना सकता है। चलिए अगला सवाल बताइए भैया, यूपीएससी प्री 2014 का सवाल है। गुड मॉर्निंग श्री, दिमाग ने कहा कि बस हो वार्म मॉर्निंग। यदि आप ग्रामीण इलाकों से गुजरते हैं तो आपको घास के माध्यम से उनके आंदोलन से <laughs> परेशान कीड़े, आपको कुछ कीड़े देखने की गुंजाइश है, जो कि मवेशियों के चलने से जो घास डिस्टर्ब हो गया है उसको खाते हुए देखेंगे। इनमें से कौन सी ऐसी चिड़िया आपको दिख सकती है? ऑप्शंस आपको बता देता हूं, शायद नहीं दिख रहा है कि दिख रहा है। A is 1 and 2 दिख रहा है, ऑप्शन दिख रहा है। थोड़ा लेट हुए हैं श्रीनिधि, दो सवाल आपके गए, तीसरा सवाल आपके सामने है। क्या जवाब दे रहे हैं आप लोग? A A A C C C, A A A, C C C, B Srinidhi, बाकी क्या देंगे? इग्नोर, हम नहीं करते ऐसा करोगे? क्या जवाब देना चाहेंगे भैया?
देखिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, मालूम होना चाहिए, है ना, रटा हुआ होना चाहिए। 2 ओनली, बी है जवाब, बी है जवाब, मायना, मायना, है ना, तो मैना ही आपको दिखेगा, ठीक है। जहां तक बात है पेंटेड स्टॉर्क और ब्लैक नेक्ड क्रेन, आइए आपको बताते हैं। तो सबसे पहले आपको बताते हैं कहाँ गया पेंटेड स्टॉर्क की कहानी। पेंटेड स्टॉर्क अगर आप देखें तो सदर्न हिमालयाज में ही दिखते हैं और स्मॉल फिशेज वगैरह को खाते हुए देखेंगे, वेटलैंड के आसपास देखेंगे। तो पेंटेड स्टॉर्क क्या खाता है? कीड़े मकोड़ों में इंटरेस्ट नहीं रहता, मछली खाता है, वेटलैंड में रहता है और हिमालयाज के लोअर हाइट्स में आपको सदर्न हिमालयाज में देखने मिलता है। जहां तक बात है ब्लैक नेक्ड क्रेन की, ये अगर आप देखें तो तिब्बतन प्लेटू में मिलता है, पार्ट्स ऑफ भूटान, अरुणाचल प्रदेश, लद्दाख में मिलता है। ओमनीवोरस है, plants, roots, insect, fish, frog सब देखने मिलता है। लेकिन अगर आप देखें ब्लैक नेक्ड क्रेन देखना बड़ा कठिन है क्योंकि IUCN status इसका कुछ इंडेंजर्ड करीब है। तो इसीलिए यहाँ पे जो कॉमनली आपको देखने मिलेगा वो कौन मिलेगा? कॉमन मैना मिलेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Good morning Divanjali, good morning. Image दिखाए सर, अरे यार इसके इमेज मैंने नहीं डाले वरना आज बहुत इमेज डाले हैं आप लोग। चलो दिखा देता हूं मैं, है ना। <clears throat> क्या नाम है, क्या नाम है, क्या नाम है, पेंटेड स्टॉर्क। ये देखो भाई, this is painted stork, ये है painted stork, this is painted stork. ये है black necked crane, black necked crane, painted stork, common myna. ये तो आप लोगों ने देखा ही होगा, ये तो देखा ही होगा, घर के आसपास देखा ही होगा। चलिए तो शुरू करते हैं। चलिए अगला सवाल, NDMA national disaster management authority कब बनाया गया था? मुझे ऐसे सारे बगुले जैसे लगते हैं, ये तो है। सर्दी।
D D 2005, 2005, NDMA act 2005, D D D. Jharkhand 2021, एकदम ताजा सवाल झारखंड पीएससी से लाए हैं। कीजिए अभिषेक, बताइए क्या आंसर देंगे, बताइए बताइए। Good morning Abhishek, Abhishek Chaudhary, I am good, thank you for asking. आप कैसे हैं? 2005, D D D D D, दिसंबर 2005, 2006 भैया। एनडीएमए बना है 27 सितंबर 2006 को एनडीएमए एक्ट के द्वारा। एनडीएमए एक्ट 2005 का है, जिसने अलाउ किया कि एनडीएमए बना सकते हैं, लेकिन वो बना कब? एनडीएमए एक्ट आया है 23 दिसंबर 2005 को, जिसने कहा कि एक NDMA national disaster management authority जैसे संस्था को बनाने की आवश्यकता है। इसको अंजाम दिया गया एक साल बाद, है ना, करीबन लगभग पकड़ लो 9 महीने बाद, 27 सितंबर 2006 को। तो ये आपको याद रखना है। एनडीएमए एक्ट 2005 का है और उसके अंदर जो बॉडी बनाई गई है वो 2006 में बनाई गई है। तो इसीलिए आप सभी को यहां पर गलत कर दिए हैं। तो सिंपल सी बॉल थी, लेकिन ये क्या हुआ, वो हम लोग बचपन में जब क्रिकेट खेलते थे इसको लॉलीपॉप बोलते थे। लॉलीपॉप क्या हो, सिंपल सी बॉल आती थी जिसमें सामने वाला जोर से मारता था और बॉल किसी के घर में चली जाती थी और घर पे जाना आउट होता था। तो छक्का मारने के चक्कर में वो आउट हो जाता था। तो वैसे ही आप लोग भी लॉलीपॉप में आउट हो गए। तो एनडीएमए एक्ट 2005 का है, बॉडी 2006 की है। देख लीजिए काजल, एनडीएमए संस्था का गठन किस साल में, किस वर्ष में हुआ था, यही आपसे पूछा गया था। चलिए अगला सवाल देखते हैं। राकेश ने सही जवाब दिया है, ओके ओके, हो सकता है मैंने नहीं देखा राकेश। फिर R2 code of practices किसके लिए दिया गया है? यूपीएससी प्री 2021।
हिंदी में नहीं दिख रहा होगा तो बता देता हूं। ऑप्शन ए कहता है इलेक्ट्रॉनिक्स इंडस्ट्री में रिसाइकलिंग के लिए है, बी कहता है वेटलैंड्स जो इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस के हैं रामसार कन्वेंशन के अंतर्गत उनके मैनेजमेंट के लिए है, सी कहता है एग्रीकल्चरल क्रॉप्स को डिग्रेडेड लैंड में कल्टीवेट करने के लिए है, D EIA environmental impact assessment करने के लिए है। बताइए। हाँ, क्या है जवाब? कहां से सर्दी आ गई? क्या है जवाब? A A A A C C C C C C A। देखिए आप में से मेजॉरिटी लोगों ने जो जवाब दिया है, क्या दिया है? ए दिया है, जो कि बिल्कुल सही है। किसके लिए भैया? इलेक्ट्रॉनिक्स रिसाइकलिंग इंडस्ट्री में एनवायरमेंटली सस्टेनेबल प्रैक्टिसेस को फॉलो करने के लिए है। तो R2 code of practices क्या है? वो कोई भी कंपनी जो कि इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट्स या इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स, मोबाइल फोन वगैरह उसका रिसाइकलिंग कर रही है, तो उनको रिसाइकलिंग को करने के लिए सर्टेन कोड ऑफ कंडक्ट दिया गया है। वो कोड ऑफ कंडक्ट जो उनको फॉलो करना है, और वो फॉलो करने से अगर वो प्रैक्टिस करेंगे तो वो एनवायरमेंटली साउंड तरीके से इलेक्ट्रॉनिक्स रिसाइकलिंग कर रहे हैं, और अगर वो ऐसा करते हैं तो उनको R2 certified company का टैग मिल जाता है। क्या मिलता है? R2 certified, है ना। तो R2 certified एक बार मिल जाएगा तो उनको कहीं ना कहीं अगर आप देखें तो मार्केट शेयर और मिलेगा, क्योंकि इस प्रकार के कंपनीज को प्रमोट किया जाएगा कि ये इलेक्ट्रॉनिक्स रिसाइकलिंग साउंड तरीके से कर रहे हैं, इनको इन्वेस्टमेंट्स भी बेहतर मिलने की गुंजाइश हो जाएगी क्योंकि इनको ये सर्टिफिकेशन मिल जाएगा। चलिए सर जुकाम हो गया है, हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल। चलिए अगला सवाल देखते हैं। रिंगलमैन स्केल क्या नापता है? यूपीपीएससी 2021 देख रहे हो, यूपीपीएससी के सवाल भी अच्छे आने शुरू हो गए हैं। I am pretty sure कम लोग जानते होंगे ये। <coughs> अरे एक ने मारा तुक्का, सब चले गए पीछे पीछे। एक्चुअल एग्जाम में मारते। <laughs> चले, सही तुक्का मारा है, सही तुक्का मारा है। स्मोक, स्मोक रिंगलमैन स्केल क्या करता है कि भाई कितना ज्यादा डेंस है स्मोक, कितनी ज्यादा ओपेसिटी है स्मोक की, कितनी ज्यादा ओपेसिटी है, कितना डेंस स्मोक है, उसको नापने का एक पैमाना है रिंगलमैन स्केल। एक टर्म भी है, एक टर्म भी है। रिंगलमैन क्या है, बेसिकली प्रोफेसर थे, फ्रेंच प्रोफेसर, एग्रीकल्चरल इंजीनियरिंग के थे, मैक्सिमिलियन रिंगलमैन, है ना। ये पेरिस में 1888 में काम करते थे, तो उन्होंने ही ये टर्म दिया, नापने का तरीका बनाया स्मोक नापने का, और उसके लिए यूनिट बना दिया रिंगलमैन स्केल, कि रिंगलमैन स्केल में स्मोक कितना डेंस है, ठीक है। तो एक टर्म भी है Ringelmann effect, Ringelmann effect इन्होंने ही ढूंढा है। रिंगलमैन इफेक्ट क्या कहता है, जैसे जैसे ग्रुप का साइज बढ़ता जाता है आउटपुट कम होता जाता है पर इंडिविजुअल का। ओवरऑल आउटपुट बढ़ रहा है लेकिन पर इंडिविजुअल का जो आउटपुट है वो क्या हो जाता है, कम होने लगता है। मतलब कि जैसे कि वैलेंटाइंस डे में आप ग्रुप स्टडी पे निकल जाते हैं, है ना, मम्मी जा रही हूं ग्रुप स्टडी में और कोई नहीं पढ़ता, तो वो क्या है, परफॉर्मेंस का डिक्लाइन जैसे जैसे ग्रुप का साइज बढ़ रहा है। या फिर मम्मी जा रहे हैं पढ़ने साथ में लाइब्रेरी और सब, है ना, गुमटी के बाहर बैठे हैं और पबजी खेल रहे हैं, तो ये क्या है, Ringelmann effect, Ringelmann effect. तो ये आपको याद रखना है। चलिए, तो I hope अब याद रहेगा रिंगलमैन इफेक्ट क्या। यही एक ग्राफ दिखा रहा है, जैसे जैसे ग्रुप का साइज बढ़ रहा है, आप जहां पे यहाँ पे देख पा रहे हैं जो परफॉर्मेंस है पर यूनिट 100 अगर देते थे दो लोग 200 नहीं देंगे, 200 से कम देंगे। तीन लोग अगर 300 देना था तो 300 नहीं दे पा रहे, 250 दे पा रहे हैं। चार लोग मिलकर 400 यूनिट परफॉर्मेंस देना था तो 350 दे रहे हैं। पांच लोग 500 देना था लेकिन कितना दे रहे हैं, कुछ 400 से भी कम दे रहे हैं। <laughs> सर मैंने कभी एक्स्ट्रा क्लासेस अटेंड नहीं की। <laughs> चलिए फिर तो ठीक है। वैसे तो सच बताऊं तो ये मुझे भी कभी ऐसा सौभाग्य नहीं मिला। <laughs> चलिए चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। सीवीड सबसे इंपॉर्टेंट सोर्स किस एलिमेंट के हैं?
ब्रोमीन, क्लोरीन, आयोडीन, क्या पूरा का पूरा पीरियोडिक टेबल बोल दोगे क्या? Chlorine, chlorine, bromine, iodine, iodine, iodine. Sea weeds अगर आप देखें आयोडीन के बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स होते हैं, and other important sources iodine के सी फूड, डेयरी प्रोडक्ट होते हैं। तो मैं जब असम गया था पढ़ाने तो वहाँ पे मुझे बच्चों ने सी वीड खिलाया था, काफ़ी प्यार से क्लास में लेके आए थे वो, एंड मुझे भी चखना था, कभी खाया नहीं था, तो वहीं पर मैंने खाया था सी वीड। तो वहाँ पे शौकीन थे बच्चे, खाते थे। चलिए अगला सवाल देखते हैं। तो याद रखिएगा आयोडीन, आयोडीन, आयोडीन है। सी वीड क्या देते हैं, इंपॉर्टेंट सोर्स किसके होते हैं? आयोडीन होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ह्यूमन लाइफ के बेटरमेंट के लिए इनमें से कौन सा स्टेप इंपॉर्टेंट है? UPSC pre 2009। A C D B। अब देखिए इस प्रकार के सवाल में ना ये ओपन टू डिबेट हो जाता है। अब ए और सी में डाउट होना बड़ा कॉमन है, ठीक है। बाकी बी और डी तो सीधा एलिमिनेट कर सकते थे, ऑल की गुंजाइश ही नहीं है सलोनी, तो ऑल तो आप दे नहीं सकते यहाँ पे।
तो देखिए, माइनिंग के बैन कर देंगे तो ह्यूमन लाइफ का क्या बेटरमेंट होगा? कतई नहीं होगा। माइनिंग करते हैं तो लिथियम से लेके आयरन से लेके एल्यूमिनियम से लेके सब कुछ मिलता है। तो माइनिंग बैन करने से ह्यूमन लाइफ की बेटरमेंट, है ना, मानव जीवन की बेहतरी तो नहीं हो सकती, है ना। नेचुरल रिसोर्सेज का इस्तेमाल कम कर दे, यानी कि जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं कोल, पेट्रोलियम, मिनरल्स, वो अगर हम कम यूज कर दें तो क्या मानव जीवन की बेहतरी हो जाएगी? नहीं, वो भी नहीं बात है, वो भी नहीं है, वो भी हमें चाहिए। वाइल्ड लाइफ को प्रोटेक्ट करे तो क्या बेटरमेंट ऑफ ह्यूमन लाइफ होगा? शायद होगा, I don't know. लेकिन एफॉरेस्टेशन करें तो क्या बेटरमेंट ऑफ ह्यूमन लाइफ होगा? पक्का होगा। क्लाइमेट चेंज से लड़ने के लिए मददगार होगा और जो एक्सट्रीम इवेंट्स हैं, एक्सट्रीम क्लाइमेटिक इवेंट्स हैं, वो नहीं देखने मिलेंगे। तो आंसर यहाँ पे बेस्ट क्या होता? एफॉरेस्टेशन होता, है ना। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन से ह्यूमन लाइफ का बेटरमेंट थोड़ा बहुत हो सकता है, लेकिन बाकी कैसे? एफॉरेस्टेशन तो पक्का पक्का है। तो इस प्रकार का जब भी सवाल आए तो क्या करना है? एलिमिनेशन, एलिमिनेशन, एलिमिनेट कीजिए। क्या क्या निकल रहा है, क्या पक्का गलत है, क्या पक्का गलत है, क्या सबसे ज्यादा सही है, वही आपका जवाब है। क्लियर? क्या अप्रोच होना है इन प्रकार के सवालों में? चलिए अगला सवाल देखते हैं। एफॉरेस्टेशन है जवाब। जूली फ्लोरा, आप लोगों की पुरानी दोस्त वापस आ चुकी है। क्या है ये? अब तो तस्वीर भी दिखाया था आपको जूली फ्लोरा का। अरे जूली फ्लोरा है भैया, आप लोगों की पुरानी मित्र है। B B B B B for भेड़ चाल, भेड़ चाल, बी बी बी। नहीं नहीं, मालूम है आप लोगों को, आप कुछ दिन पहले ही बताया। यस, लेंटाना और जूली फ्लोरा दोनों के दोनों क्या है? इन्वेजिव प्लांट्स हैं जो भारत में बहुत तेजी से फैल रहे हैं। तो जूली फ्लोरा कौन है भैया? ये वाला पेड़ है, गंदा बवाल। बन्नी ग्रासलैंड से किस नाम से जाना जाता है? गंदा बवाल। बहुत तेजी से ग्रो करता है, कुछ इस प्रकार का है, पास से देखोगे तो ऐसा दिखता है, पत्ते इस प्रकार के होते हैं, कांटे लगे होते हैं, शायद आप लोगों ने देखा होगा, हमारे यहाँ तो बहुत कॉमनली दिखते हैं।
बेसिकली क्या है, तुरंत ग्रो हो जाता है। तो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आंख बंद करके इसी को लगाती है, कहती देखो देखो पेड़ लग गया, पेड़ लग गया, हो गया एफॉरेस्टेशन। क्या लगा दिया, ये बवाल लगा दिया, इसका नाम है बवाल, गंदा बवाल, ठीक है। तो गंदा बवाल क्यों कहते हैं, क्योंकि जहां ग्रो करता है वहां की बायोडाइवर्सिटी का सत्यानाश कर देता है, ठीक है। इनवेजिव प्लांट है, बाकी सब प्लांट्स खत्म हो जाते हैं वहां से, बस यही यही है, हम ही हम है और कोई नहीं है। चलिए, ये तो आपको अच्छा लगता है, बहुत बढ़िया, तो ठीक है, अपना अपना चॉइस है, ठीक है। हमारे यहाँ शायद इसे कीकर बोलते हैं, कीकर, कीकर, हाँ कीकर भी होता है, कीकर भी होता है। चलिए, नजर उतारनी पड़ेगी, क्वेश्चन गलत हो रहे हैं। नहीं नहीं, बस ये जी आपके आने के पहले हमने पढ़ा था इसको, तो इसलिए सबको मालूम था ये। चलिए, डोमेस्टिक कंटेंट रिक्वायरमेंट न्यूज में रहता है, ये किससे रिलेटेड है? 2017 के न्यूज में रहता था, है ना, हम कॉमनली दिखता है, कीकर ही कहते हैं। A A C C C C, और कोई? डोमेस्टिक कंटेंट रिक्वायरमेंट टर्म है, न्यूज में था एक टाइम में, सोलर प्रोडक्शन, सोलर पावर प्रोडक्शन के टर्म्स में न्यूज में रहता था ये, ठीक है। तो जनवरी 2010 के अंतर्गत नेशनल सोलर पॉलिसी आई, जिसमें पर्पस था कि इंडिया में सोलर एनर्जी को बढ़ावा देना है। तो इसी के अंतर्गत कहा गया कि जो सोलर यूटिलिटीज या ना फोटोवोल्टिक सेल्स, बैटरीज भारत में मैन्युफैक्चर हो रही हैं, उसमें इंडियन कंटेंट का इस्तेमाल होना है, है ना। तो हुआ क्या था, ये न्यूज़ में क्यों चला गया था, क्योंकि ये जो डोमेस्टिक कंटेंट रिक्वायरमेंट वाली आवश्यकता थी ना, इसको यूएसए ने चैलेंज कर दिया था डब्ल्यूटीओ में कि इंडिया का ये जो पॉलिसी है डोमेस्टिक कंटेंट रिक्वायरमेंट का, ये एंटी कॉम्पिटिटिव पॉलिसी है, नॉन कंप्लायंट विद डब्ल्यूटीओ है। तो इस वजह से ये न्यूज़ में काफ़ी टाइम तक रहा था। तो आंसर क्या है, ए। Good morning Ratika, ए तो नहीं लग रहा। नमन कुछ याद आया? अगर पुराना न्यूज़ फॉलो कर रहे हैं तो अब शायद याद आ जाएगा। डब्ल्यूटीओ में इंडिया यूएस के बीच में काफ़ी टाइम से टसल रहा था सोलर पैनल्स को लेके डोमेस्टिक कंटेंट रिक्वायरमेंट में। हाँ चलिए अगला सवाल देखते हैं, क्या करेक्ट है जरा बताइए। आज बड़ा टाइम लग गया भाई।
आज सवाल थोड़े धीरे चल रहे हैं। क्या करेक्ट है? ऑप्शन स्टैंडर्ड है। माफ कीजिएगा। सी, ए, सी देने वाले कम लोग हैं, जवाब ए ही है जैसा आप लोग दे रहे हैं। तो National Green Corps Eco Club environment education awareness and training के अंतर्गत लॉन्च किया गया है। ये मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस नहीं, MoEFCC, Ministry of Environment Forest Climate Change का इनिशिएटिव है। The answer is 1 only. चलिए बताइए, ऑप्शन स्टैंडर्ड है, A 1 only, B 2 only, C both, D neither 1 nor 2। C तो 12वां सवाल आपसे पूछा गया था, जवाब बिल्कुल सही कह रहे हैं आप लोग, सी है, बी नहीं है, है ना। तो इंडिया ने National Action Plan on Climate Change जून 2008 में ही लॉन्च किया था, बिल्कुल सही बात है। तो इसके अंतर्गत अगर आप देखें तो क्लाइमेट चेंज को इफेक्टिवली एड्रेस करने के लिए पॉलिसीज बनाए गए हैं, जो कि दोनों ही ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाते हैं। तो answer is C, both 1 and 2। चलिए अगला सवाल देखते हैं। नेशनल वाटर मिशन का जो प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है वो वाटर कंजर्वेशन, वेस्टेज अवॉइड करना वगैरह है। नेशनल वाटर मिशन 2019 में लॉन्च किया गया था।
ये आवाज़ कैसी है? आवाज़ एक्चुअली मेरा नाक बंद हो चुका है, तो जब मैं बोल रहा हूँ <laughs> तो मैं सांस नहीं ले रहा हूँ टेक्निकली, तो हो सकता है कुछ आवाज़ आ रही हो। स्किप। कोल्ड हो गया सर, भयानक वाला हुआ है, बुखार उखार सबको घर में हो रखा है, पूरा घर यही चल रहा है। <clears throat> Viral है, फैला हुआ है वायरल, वही हुआ है, है ना। <laughs> सही कह रहे हैं, सही कह रहे हैं बस ही। तो आंसर क्या है भाई? A1 only. तो स्टेटमेंट 1 बिल्कुल सही है। नेशनल वाटर मिशन किस लिए है? वाटर कंजर्वेशन, वेस्टेज अवॉइड करना, है ना, स्टेट्स के विद इन फेयर डिस्ट्रीब्यूशन हो सके। लेकिन स्टेटमेंट 2 इनकरेक्ट है। 2011 में लॉन्च किया गया था, 2011 में इसको लॉन्च किया गया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेशनल सोलर मिशन एक सेंट्रल सेक्टर प्रोजेक्ट है जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा फंडेड है इंटायरली। स्टेटमेंट 2, ये one of the 8 climate missions है, national action plan on climate change के अंदर आता है। अभिषेक वार्म वाटर, सही कह रहे हैं अभिषेक, बिल्कुल सही कह रहे हैं, सही कह रहे हैं आप। I will take your suggestion. अभी क्लास के बाद मैं पीऊँगा काफ़ी ज़्यादा वार्म वाटर, सही कह रहे हैं आप, I will take your suggestion. <laughs> गर्मी में भी कोल्ड, ठंडी में भी कोल्ड, सही बात है भाई, पता नहीं क्या हो गया है। एक्चुअली <clears throat> normal time cold होता है तो जैसा आप अभिषेक कह रहे हैं, मेरी वाइफ मुझे गर्म पानी दे देती है क्लास के बीच में ही लाके। लेकिन आज हुआ क्या है कि हम सबको बुखार है। <laughs> वो खुद रात भर नहीं सोई है, मैं भी नहीं सोया था, बच्चे को पट्टी वगैरह कर रहे थे हम लोग। तो उसके बाद अब वो भी जो किसी को ताकत ही नहीं, तो अभी करते हैं, अभी गर्म पानी भी मैं लूँगा क्लास के बाद। तो जैसा आप लोग जवाब दे रहे हैं सबको ही C C C C, answer is B 2 only.
देखिए स्टेटमेंट 1 बिल्कुल गलत है, बी देने वाले बस ममता ने सही जवाब दिया है यहाँ पे जो मुझे दिख रहा है, तो ममता ने सही जवाब दिया है। स्टेटमेंट 1 अगर आप देखें तो वो बिल्कुल गलत हो जाता है। नेशनल सोलर मिशन अगर आप देखें सेंट्रल सेक्टर प्रोजेक्ट नहीं है, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड है। सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट दोनों इसके लिए पैसा आवंटित करते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट भी स्टेट गवर्नमेंट भी। तो इंटायरली सेंट्रल गवर्नमेंट से पैसा नहीं आता है, सेंटर से भी स्टेट से भी। इसके सिवा हमारे जो इंटरनेशनल पार्टनर्स हैं जो कि सपोर्ट कर रहे हैं वो भी, जैसे कि ADB, Asian development bank है ना, वर्ल्ड बैंक, ये लोग भी सपोर्ट करते हैं। तो सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट और इंटरनेशनल पार्टनर्स तीनों से ही पैसा आता है। बाकी स्टेटमेंट 2 सही है। National solar mission national action plan on climate change के अंदर वन ऑफ the 8 mission है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ग्रीन हाइड्रोजन एक प्रकार का हाइड्रोजन है जो कि पानी के इलेक्ट्रोलिसिस से बनता है और इसको इस्तेमाल करने के लिए रिन्यूएबल सोर्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल किया जाता है। MNRE nodal ministry है नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन के लिए। ऑप्शन स्टैंडर्ड है। किशमिश, ओके, ओल्ड मॉन्क यूज कर लो, <laughs> पता भी नहीं चलेगा कुछ हुआ था। <laughs> ड्राई स्टेट में रहता हूँ मैं। <laughs> यहाँ कुछ नहीं मिलता वैसा, बाबा का इलाज यहाँ नहीं है मॉन्क वाला। ऑप्शन स्टैंडर्ड है A C C C A, दोनों ही जवाब आए हैं, ए भी आया है सी भी आया है, जवाब वैसे सी है। दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। <coughs> ग्रीन हाइड्रोजन एक प्रकार का हाइड्रोजन है जो कि पानी के इलेक्ट्रोलिसिस से बेसिकली H2O को तोड़ते हैं और इलेक्ट्रोलिसिस होता है और इसमें वो हाइड्रोजन आयंस ऑक्सीजन आयंस बनता है और उसी से हाइड्रोजन हम बना लेते हैं। ठीक है, अब इलेक्ट्रोलिसिस के लिए जो बिजली के लिए जो एनर्जी है वो भी रिन्यूएबल होना चाहिए। अगर ये करोगे तो ही उस हाइड्रोजन को हम क्या कहेंगे, ग्रीन हाइड्रोजन कहेंगे। स्टेटमेंट 2 बिल्कुल सही है। MNRE क्या है, नोडल मिनिस्ट्री है नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन के लिए। चलिए आंसर is C.
सीपीसीबी एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है जो कि मिनिस्ट्री ऑफ Environment फॉरेस्ट के अंदर काम करती है। ये स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड को कोऑर्डिनेट करती है और डिस्प्यूट रेजोल्यूशन का भी काम करती है उनके बीच में अगर कुछ होता है तो। रैप्टर ज्योग्राफी के जो एनवायरनमेंट टॉपिक इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो देखिए, प्लेसेस इन न्यूज़ रहता है, रिवर्स रहता है, national park, wild life sanctuary, Ramsar sites रहता है, जो कि प्रेडिक्टेबल है। बाकी क्या होता है कि वो थ्योरी पार्ट है फिर, लेकिन ये इंपॉर्टेंट रहता है। बी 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 जवाब देंगे। क्या गड़बड़ हुआ है, क्या गड़बड़ हुआ है? बिल्कुल सही बात है, बी जवाब है। सीपीसीबी एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं है, स्टैट्यूटरी बॉडी है। ये अगर आप देखें तो एयर एक्ट के अंदर बनाया गया है, है ना। तो सीपीसीबी अगर आप देखें तो सॉरी वाटर एक्ट के अंदर बनाया गया है, वाटर एक्ट के अंदर बनाया गया है वही ना। सीपीसीबी वाटर एक्ट के अंदर बनाया गया है। पूरा क्या है तो वो अगर आप देखें तो क्या है, water prevention and control of pollution act, water act जिसको कहते हैं, उसके अंदर बनाया गया है। बाद में क्या हुआ, एयर एक्ट के अंदर भी जो प्रोविजंस हैं वो भी कह दिया गया कि सीपीसीबी ही इसको भी इंप्लीमेंट करेगी। तो इसको power water act, air act दोनों से मिलता है, लेकिन गठन किसके अंदर हुआ है, वाटर एक्ट के अंदर हुआ है, ये आपको जानना है। बाकी स्टेटमेंट 2 बिल्कुल सही हो जाता है। चलिए, नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम किसने लॉन्च किया है? A D A, D D D D D A D, D सही जवाब है, डी सही जवाब है। नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम अगर आप देखें MOEFCC ने ही लॉन्च किया है जनवरी 2019 में। दो नेशनल फ्रेमवर्क बनाना है एयर क्वालिटी मैनेजमेंट के लिए और टाइम बाउंड रिडक्शन टारगेट्स भी दिए गए हैं। तो आंसर क्या है इस वजह से? डी, डी 17 का डी। चलिए तो पढ़िए, बताइए क्या सही है। ऑप्शन स्टैंडर्ड है, ऑप्शन स्टैंडर्ड है। ए मतलब वन ओनली, बी मतलब टू ओनली, सी मतलब बोथ, डी मतलब नीदर वन नॉर टू। क्या जवाब दिया आप लोगों ने? सी, ए, ए, सी दोनों ही आया है, माफ कीजिएगा। Okay, answer is A, one only. Article 14 नहीं, आर्टिकल 21 है। एनजीटी की स्थापना सही बात है, स्टेटमेंट और बिल्कुल सही दिया है। बाकी आर्टिकल 21 से इसको, हे भगवान, हे भगवान, हे भगवान, दवाई काम नहीं कर रही, सुबह सुबह ली थी मैंने <laughs> तो छींक रोकने के लिए। तो आर्टिकल 21 है, आर्टिकल 14 नहीं है, जो कि क्या कहता है कि सिटीजन्स ऑफ इंडिया को राइट है हेल्दी Environment का। तो आर्टिकल 21 से इंस्पिरेशन लेके एनजीटी बनाया गया है। चलिए, एनजीटी कैसी बॉडी है? कॉन्स्टिट्यूशनल, स्टैट्यूटरी या दोनों, स्टैट्यूटरी भी कॉन्स्टिट्यूशनल भी, या नीदर? <laughs> भेज रहा हूँ।
नाक लाल हो चुकी है। <laughs> टीम भी ले लेना। हाँ अब करते हैं करते हैं। हाँ थोड़ा ज़्यादा हो गया है। टेंडर कोकोनट, यस, बस बस ख़त्म ही है, 5 मिनट बच रहा है। क्या जवाब देंगे आप लोग? कैसी बॉडी है एनजीटी? स्टैट्यूटरी बॉडी है भैया, एनजीटी एक्ट के द्वारा बनाई गई है। हाँ, एनजीटी एक्ट बनाने के लिए जो इंस्पिरेशन मिला है वो कहां से आया है? आर्टिकल 21 से आया है। तो बॉडी कैसी है? स्टैट्यूटरी है, बाय लॉ बाय स्टैट्यूट बना है। एनजीटी एक्ट 2010 के सेक्शन 3 पावर देता है एनजीटी को, तो एनजीटी एक्ट है जिसके द्वारा ये बनाया गया है। एनजीटी के पहले क्या हुआ करता था? नेशनल एनवायरमेंटल अपीलेट अथॉरिटी, उसी को रिप्लेस कर दिया किसने? एनजीटी ने। चलिए बताइए जरा, बायोफ्यूल की बात हो रही है, सोचिएगा यूज ऑफ बायोफ्यूल से कौन से इश्यूज एड्रेस होंगे? चलिए आखिरी सवाल है आज का, यहीं पे रुकेंगे अब। I think मेरी हालत बहुत अच्छी नहीं है। <laughs> आखिरी सवाल आज का, 20 सवाल हो जाएंगे तो दिन में 15 सवाल देखेंगे हम। क्या जवाब दे रहे हैं आप लोग? श्रीनिधि डी, बाकी क्या कहेंगे? Shizuka D, none. Mishti D, none. B, बाकी क्या कहेंगे? आखिरी सवाल है आज का, बता दीजिए। हाँ हाँ रेस्ट, अब रेस्ट, आखिरी सवाल आज का। तो आंसर क्या है भाई? बिल्कुल सही कहा है, D, none of the above. देखिए बायोफ्यूल से क्या हो रहा है, जहां तक बात है डिफॉरेस्टेशन की, इसको बढ़ावा हो रहा है। ब्राजील जैसे इलाकों में क्या किया जा रहा है, जंगल काट के वहां पे शुगर केन प्लांटेशंस लगाए जा रहे हैं बायोफ्यूल बनाने के लिए, कॉर्न के प्लांटेशंस आ रहे हैं।
क्यों? बायोफ्यूल लगाने के लिए। तो कॉम्बैट नहीं कर रहा। बायोफ्यूल का एक बहुत बड़ा, अगर आप देखें तो एक क्रिटिसिज्म है कि वो डिफॉरेस्टेशन करवा रहा है। जाहिर सी बात है अगर डिफॉरेस्टेशन होगी तो बायोडाइवर्सिटी को भी लॉस हो रहा है बायोफ्यूल के ग्रो करने से। फूड सिक्योरिटी, जहां तक बात है फूड सिक्योरिटी की, कहा जा रहा है कि जहां जो प्रॉपर फार्म लैंड है, जहां पर खाने पीने के क्रॉप्स लगाए जाते थे, अब वहां पर बायोफ्यूल लग रहा है, तो फूड सिक्योरिटी को भी चैलेंज कर रहा है बायोफ्यूल। तो तीनों के तीनों स्टेटमेंट गलत हो जाते हैं। बायोफ्यूल तीनों को ही अगर आप देखें, बायोफ्यूल का क्रिटिसिज्म है यही तीन पॉइंट, इसलिए आंसर क्या हो जाता है? D, none of the above. ठीक है, तो आंसर क्या है इसलिए D, none of the above. तो इसके साथ आज की क्लास यहीं पर करते हैं समाप्त। अब क्लास होगी 3:30 बजे, तो आप जरूर आइएगा, 3:30 बजे अटेंड कीजिएगा। उम्मीद करता हूं तब तक मैं भी थोड़ा बेहतर होके रहूंगा। तो 15 सवाल तब डिस्कस करेंगे हमारे ऐप पर, तो टेस्टबुक ऐप पर 15 सवाल डिस्कस करेंगे, तो यहाँ पर ज़रूर जुड़ जाइएगा। बाकी आपको बता देता हूँ, 23,999 रुपये में 18 महीने की सब्सक्रिप्शन मिल रही है। आपको जो कूपन कोड यूज़ करना है that is Kinjal, KINJAL, तभी आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलता है। इसके सिवा इसमें आपको GS course, optional course, subject course, CSAT के कोर्सेज, सुपर टीचर्स के द्वारा बनाए गए कोर्सेज भी मिलते हैं। तो चलिए, thank you so much for joining, bye bye, do take care. मैं भी ध्यान रखूंगा अपना। Thank you so much, bye bye.